वेरी गुड मॉर्निंग कैसे हो आप लोग एमशार की मजा आता होगा और आप लोग को फिर से एक नए व्लोग में और मैं गैस अभी ओफिस जस्ट में पहुंची रहा हूं और भाई आज का मौसम नहीं मस्त है सुबह सुबह रात में अक्चली बारिश पड़ा था सुबह स देखो फैस यह वाला एक लैप्टॉप है यहां पर हम क्या करना है एस दीनिकाल नहीं और यह वाला लैप्टॉप देखो इसका हमने पूरा फ्रोंयों आपरेशन कर दिया अब हमें करना क्या पता है इसमें चलीच感 check करना है कि दूंच हमें देखना है इसमें बाद दॉब लैक्टॉप अगरा का नहीं देखा है कुछ इस तरह यह लीड़ो का लैक्टॉप है और मेरा यह वाला लैक्टॉप इसका SSD निकाल करके चेक करेंगे इसमें और देखेंगे कि वह काम करता है पहले देखते हैं SSD का ऑप्शन है की नहीं SSD का स्लोट है यहां पर देख सकते हैं यहां पर देखुए है यह एक्स्पेरिमेंट कर रहें तकि जब वहाँ अगर सही से काम करेंगे तो इसके लिए हम नया मंगा लेंगे तो जल्दी से में फटा से इसको ओपन कर लेता हूं फिल्मे दिखाता हूं तो गैस जैसे निकालते हैं यह देख लो कुछ इस तरह से motherboard हमारा आता है तो गैस देखो अब यह है लिनोवो का motherboard देख सेक्टो बैए यहां पर दो गिक्स का RAM लगा हुआ इसको RAM बोलते हैं और यह वाला SSD है अब हमें इसको रिमूब करके उहां दालना है तो मैं फटाक से इसको रिमूब करता हूँ आप लोग इस व्लॉब को साहिद यह है SSD इसको कहते है SSD यह करीबन 256 GB वाला SSD है देख सकते हो भाई टेकनोलेजी कहां से कहां पहुच गिया और जिलनों का उमर जो है आप लोगों का 15-16 साल है आपको पता है यह सब टेकनोलेजी के पहले हमारे पास यह मोटे मोटे हार्ट डिस्क रहाते तो ठीक है तुम लोग भाई ना बहुत लग्की हो फ्यूचर बहुत चीजे देखने पर अब मैं अगया जब डेकसटॉप का जमाना फा उस तब लैक्टॉप होते भी नहीं तो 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 थोड़ा बहुत नॉलेज़ है और इन सभी चीजों में मुझे पॉलेज के टाइम से ही इंट्रेस्ट है बच्से पेंट्रेस्ट है तो अब देखो यह राता है इसको यहा स्क्रूप में दाल देता हूं यहां पर देखो क्या होता है अच्छली पता है जब हम SSD दालते हैं ना तो ओवराल किसी भी लैप्टॉप का परफॉर्मेंस अट लिस्ट 4-5 टाइम एक्स का बूस्ट मिलता है अच्छा अच्छा फैन के लिए ना इसके लिए ना जब कभी तू लगाएगा ना तो स्क्रू एक नया लेना पड़ेगा यह चोटा स्कूरू है इसमें नहीं रह रहा है हिल जा रहा है इस निकल जा रहा है है करने में भी डर लगता है तो को मैं इसको जल्दी से फिट कर देता हूं क्यार्व फाइनली जहने इसको सेट हो गिया आप टेस्टिंग का टाइम है भाई काम करता है कि नहीं देखो कि अन तो कर दिये भाई इसमें जहना टोटली डिफेंट ऑपरेटिंग सिस्टम है और मैंने बस आइसे यार तुम लोग के लिए वीडियो बना दिया यह साई टेक चैनल पर मुझे दालना चाहिए था वाट सच चलो व्लॉग चैनल पर दाल देते हैं आज ऑज ऑफिस में हूं आज से तीन-चार दिन के लिए शायद मैं बोल रहा हूं व्लॉग की वीडियो या फिर में चैनल पर वीडियो नहीं आ सकती है क्योंकि कल से मॉम हॉस्पिटलाइज हो रही है तो चार-पांस दिन हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा तो उसके लिए शायद हम रियली सॉरी जब तक बस आप लोग प्रे कर देना यार मॉम ठीक हो जाए बस चल्दी से ठीक है बांकि जो भी काम वगरा है ठीक हो जाए और दिल से शुक्रिया गएस आप लोग जो नहीं सपोर्ट कर रहे हो इस नए चैनल पर भी थैंक्यू सो मच अच्छा लगता है आप लोग का कॉ प्रफॉर्मेंस आता है एक और इंपॉर्डेंट बात जैसे कोई हार डिस होगा रहा दालते हो तो बूट मैनेजर में जाकर के बूट सीक्वेंस को सेट करना होता है क्योंकि तो इसमें HDD भी है और SSD भी हमने लगाया है तो भाई बूट सीक्वेंस इसको बोलते हैं गैस BIOS देख सकते हो कि इसको दिख रहा एक नहीं पता नहीं है तुम लोगो इसको बोलते हैं BIOS आप गूगल कर लेना तो BIOS में जाकर के पहले बूट सीक्वेंस को चेंज करते हैं ताकि SSD से रीड करें और चीजे काम करें अच्छे तो इस चीजों को हम सेट कर लेते हैं फिर से मत 10-15 तो होगा ने कब से कम जितना भी maximum हो पाए और स्केडूल कर दूँगा ताकि आपको अट-लिस में चैनल वगरा पर जोने कंटेंट मिलता रहा है चला मैं थवड़ी देर के बाद में मिलता हूँ आप से भाई साब मैं कोई फिल्टर नहीं लगाया हूँ देख सकते हो भाई क्लाइमेट एक अंदर में अच्छली हलका सा गरम लग रहा है बट भाई साब बाहर मेरा मौसम अब मैं आपको क्यामरा में उतना तो पता नहीं चलेगा देख सकते हो भाई पादल वगरा है तो मतलब इससे क्या ही मस्त लग रहा है और यह जो लाइट आरन ठोड़ा रेड़िश रा लाइट हो चुका है अचली इसलिए आप चेहरे पर देख रहे हो भाई गुलाबी जैसा चेहरा लग रहा है तो भाई कोई फिल्टर नहीं है और बाहर में अच्छा चिल्ट हो एदर जैसे एसी रूम में रहते है उस तरह सा फिल हो रहा है अब तो थोड़ा मजा लेते हैं और गैस एक चीज हो गया दिन बार हम जो चीजे करते रहे उसके कारण जाने बाद में विंडोस ही गरप्ट हो गया और उसमें विंडोस लगी नहीं रहा था और फिर क्या-क्या हमने तो फ पैसिकली फैनली लाप्टॉप तयार हो चुका है